नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। राम मंदिर में Ram Lalla की प्राण प्रतिष्ठा हो चुकी है। तस्वीरें सामने आई हैं जो कि बेहद भावुक तस्वीरें भी इन्हें कह सकते हैं। एक ऐतिहासिक पल है भारत के लिए, करोड़ों हिंदुओं के लिए, और अयोध्या में तमाम शख्सियतों का जमावड़ा लगा हुआ है। फिल्मी सितारों को आपने देखा, इसके अलावा राजनीति से जुड़े तमाम नेताओं को आपने देखा, लेकिन वहां पर क्रिकेटर्स या यूं कहें कि एथलीट जगत के जो सितारे हैं उनका भी जमावड़ा लगा हुआ है। जी हां, जिस तरीके से ये तस्वीरें सामने आई हैं अयोध्या में, जो राममय अयोध्या है उसमें कई बड़े क्रिकेटर्स भी पहुंचे हैं। क्रिकेट के भगवान sachin tendulkar से लेकर anil kumble, इसके अलावा क्रिकेटर वेंकटेश प्रसाद से लेकर ravindra jadeja जैसे जो क्रिकेटर्स हैं वो अयोध्या नगरी पहुंचे हैं Ram Lalla के दर्शन करने के लिए, इस ऐतिहासिक पल का गवाह बनने के लिए। इसके अलावा अगर बात की जाए तो कई और एथलीट जो हैं वो इस दौरान नजर आए हैं, जिसमें साइना नेहवाल है। इसके अलावा क्रिकेटर मिताली राज भी पहुंची हैं और बेहद खुश तमाम ये क्रिकेटर्स नजर आए हैं और अपनी खुशी कई क्रिकेटर्स ने जाहिर की है। जाहिर तौर पर ये भारत के लिए एक बहुत बड़ा और ऐतिहासिक पल है जब Ram Lalla की प्राण प्रतिष्ठा हुई है और इस मौके पर क्रिकेट के भगवान sachin tendulkar वहां पर पहुंचे, जिनके गले में भगवान राम का एक पटका था। और इसके अलावा बात करें anil kumble की, तो उन्होंने एएनआई से बातचीत भी की है। anil kumble ने यह कहा है कि ये बेहद अद्भुत मौका है, मैं इसका हिस्सा बनकर धन्य हूं। ये हमारे लिए बहुत मायने रखता है कि हम अयोध्या आते रहेंगे। अयोध्या की ये मेरी पहली यात्रा है और मुझे उम्मीद है कि मेरे भगवान मुझे आशीर्वाद देंगे।
Historic and uh, looking forward to seeking blessings of Ram Lalla. Uh, obviously, it will mean a lot more for us. We'll continue to come to Ayodhya, but this is, uh, you know, to be a part of this uh, occasion is itself a wonderful feeling and really blessed.
So how do you see Ayodhya now? It's a before and now. How what what is it?
This is my first visit, uh, so I'm hoping that uh, you know we'll be coming a lot more uh, for his divine blessing.
Okay, okay, okay.
So yes, really looking forward to the event.
So have you visited Ayodhya some places?
Uh, not yet. So after this, yes, for sure.
यानी हर किसी ने खुशी जाहिर की है। जहां anil kumble ये कह रहे हैं कि मैं अब अयोध्या आता रहूंगा, ये मौका मेरे लिए बेहद खास है, तो वहीं sachin tendulkar भी वहां पर पहुंचे और तमाम लोगों से उन्होंने मुलाकात की, जिसकी तस्वीरें सामने आई हैं। इसके अलावा बात की जाए तो आपको मैं बता दूं कि मिताली राज जो कि क्रिकेटर हैं आ, महिला क्रिकेट टीम की, तो उनका भी बयान सामने आया है और उन्होंने ये कहा है कि मैं वैसा ही अनुभव कर रही हूं जैसा अन्य धार्मिक जगहों पर जाकर महसूस होता है। हम इसका लंबे वक्त से इंतजार कर रहे थे और ये एक बहुत बड़ा पल है, ये उत्सव है। मैं यहाँ आकर इस महोत्सव का हिस्सा बनकर बहुत खुश हूं।
I think uh, what one feels when they are in a very religious, uh, this, this has been, uh, uh, we all wanted this for a very long time, and it is just, uh, I feel that it's just a calling to be here on this big occasion, and it's a celebration, and uh, we are just very happy to be here, to be part of the celebration.
जाहिर तौर पर पूरा देश आज दीपावली मना रहा है, पूरा देश आज Ram Lalla की वो मनमोहक छवि देखकर खुश है, उत्सव मना रहा है, जश्न मना रहा है और इस जश्न में शामिल हुए हैं क्रिकेट जगत के ये तमाम सितारे या यूं कहें ये स्पोर्ट्स से जुड़े तमाम एथलीट। इसके अलावा भी कई क्रिकेटर्स की तस्वीरें सामने आई हैं जिसमें ravindra jadeja जिनकी पत्नी जो है वो BJP की लीडर है गुजरात से, तो ऐसे में वो भी वहां पर पहुंचे हैं, उनकी भी तस्वीर सामने आई है। और साथ ही साथ जो पूर्व क्रिकेटर हैं वेंकटेश प्रसाद वो भी अयोध्या पहुंचे हैं, उनकी भी तस्वीरें सामने आई हैं। इसके अलावा मैं आपको ये बता दूं कि कई खिलाड़ियों को न्योता दिया गया था जिसमें विराट कोहली हैं। विराट कोहली को लेकर लगातार सस्पेंस कहीं ना कहीं एक तरीके से बना हुआ है। उनकी हालांकि पिक्चर सामने नहीं आई है कि वो अयोध्या पहुंचे हैं या नहीं पहुंचे हैं, लेकिन कल उनकी एयरपोर्ट से जरूर तस्वीरें सामने आई थी। हालांकि जानकारी के मुताबिक वो अयोध्या नहीं पहुंचे हैं, आ, लेकिन अभी तक कोई तस्वीर भी सामने नहीं आई है। इसके अलावा अगर बात की जाए तो महेंद्र सिंह धोनी से लेकर कई और खिलाड़ियों को न्योता मिला था, लेकिन कई चुनिंदा खिलाड़ी जो हैं वो अयोध्या पहुंचे हैं इस ऐतिहासिक पल का गवाह बनने के लिए, इस पल को कहीं ना कहीं जीने के लिए, क्योंकि तमाम लोग ये कह रहे हैं कि ये सौभाग्य है हमारा कि हमें ये पल देखने का मौका मिला है, जो कि राम मंदिर के लिए जो लंबा संघर्ष रहा है, जिस तरीके से कार सेवकों ने अपना बलिदान दिया है, कई बड़े नेताओं को न्योता भेजा गया था। हालांकि लाल कृष्ण आडवाणी और मुरली मनोहर जोशी वो भी नजर नहीं आए हैं, लेकिन जिस तरीके से स्वास्थ्य का हवाला दिया गया है, लेकिन लंबी लड़ाई राम मंदिर के लिए उन्होंने लड़ी है। किस तरीके से विवादित ढांचे को लेकर सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला और उसके बाद राम मंदिर की आधारशिला रखी गई 2019 में, और उसके बाद जिस तरीके से राम मंदिर का निर्माण हुआ है और जो आज की तस्वीर है वो हर किसी के जहन में कहीं ना कहीं बस गई है। जिस तरीके से प्रधानमंत्री Narendra Modi ने Ram Lalla की प्राण प्रतिष्ठा की है, जिस तरीके से पूजा अर्चना हुई है, तमाम साधु संतों से उन्होंने मुलाकात की है, ये तस्वीरें अद्भुत हैं, ये अकल्पनीय कहीं ना कहीं एक तरीके से दृश्य है। जिस तरीके से मूर्ति को कहीं ना कहीं बनाया गया है, हर किसी को वो मूर्ति मनमोहक लग रही है। तो ये पल है जिसका गवाह हर कोई बनना चाहता है। निमंत्रण का इंतजार हो रहा था और इस मौके पर कई जो क्रिकेटर हैं वो पहुंचे हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि जिस तरीके से anil kumble पहुंचे हैं, इसके अलावा sachin tendulkar नजर आए हैं, इसके अलावा वेंकटेश प्रसाद नजर आए हैं, मिताली राज, साइना नेहवाल से लेकर कई बड़े एथलीट जो हैं वो नजर आए हैं। तो जिस तरीके से ये क्रिकेटर्स का जमावड़ा, एथलीटों का जमावड़ा वहां पर लगा हुआ है, ये अपने आप में एक अलग तस्वीर है और जाहिर तौर पर इस पल को और खास बनाती है। और इसी कड़ी में जो भारतीय शटलर हैं साइना नेहवाल, उन्होंने भी मीडिया से बातचीत की है, काफी खुश नजर आई हैं और लोगों से अनुरोध किया है कि आप ज्यादा से ज्यादा अयोध्या पहुंचे, Ram Lalla के दर्शन करें, क्योंकि आ, मुझे लगता है कि हम सभी के लिए ये दिन बड़ा है, ये साइना नेहवाल ने कहा है और कहा है कि मैं भाग्यशाली हूं कि मुझे आज अयोध्या आने का मौका मिला है। हम यहां भगवान राम के दर्शन करेंगे, तो हम उस पल का इंतजार कर रहे हैं। मैं अपनी खुशी शब्दों में बयान नहीं कर सकती, ये साइना नेहवाल कह रही हैं।
I think ये हम सब के लिए बहुत ही बड़ा दिन है और uh, मेरा सौभाग्य है कि मुझे यहाँ पे आने का आज मौका मिला और uh, राम जी के दर्शन होंगे यहाँ पे। तो we are waiting for the moment जब uh, हम सबको दर्शन मिलेंगे और uh, बहुत ही बड़ा दिन है uh, और कोई खुशी नहीं, मतलब मैं जाहिर नहीं कर सकती हम कितने खुश हैं। सो, देखते हैं और मैं आने वाले टाइम में यही बोलूँगी लोग आए यहाँ पे, मेहनत के साथ साथ आस्था भी रखें और uh, देखते हैं अब दर्शन कैसे रहेंगे।
तो यानी शब्द कम पड़ रहे हैं जाहिर तौर पर इस पल को आ, कहीं ना कहीं एक्सप्लेन करने के लिए, क्योंकि ये वो ऐतिहासिक पल है जिसका वर्षों से इंतजार रहा है। लगभग 500 साल से भी ज्यादा का ये संघर्ष रहा है और यही वजह है कि हमने कई ऐसे साधु संतों को देखा जिनकी आंखों में आंसू थे, क्योंकि वो कार सेवा में वहां शामिल रहे हैं और जिस तरीके से उन्होंने संघर्ष राम मंदिर के लिए किया है, आज जब वो राम मंदिर में Ram Lalla को विराजमान होते देख रहे हैं तो जाहिर तौर पर ये उनके लिए अद्भुत पल है। और कई साधु संतों से जब बातचीत हमारे रिपोर्टर्स ने की है तो जाहिर तौर पर उनका यही कहना है कि जिस तरीके से ये लड़ाई लड़ी गई और Ram Lalla टेंट में थे, टेंट में हम उन्हें देखना नहीं चाहते थे, लेकिन जैसे ही भव्य मंदिर में विराजमान हुए हैं तो हम उनके स्वागत के लिए यहाँ पर आए हैं। इस तरीके से ये पल अब आ चुका है, Ram Lalla की प्राण प्रतिष्ठा हो चुकी है, पूरे देश में जश्न है, राममय माहौल है, जाहिर तौर पर पूरा हिंदुस्तान भगवे के रंग में रंगा हुआ है और दीपावली जैसा माहौल देश में है। तो इस पल का गवाह बनने के लिए अयोध्या नगरी यानी भगवान राम की नगरी में तमाम क्रिकेट से जुड़े सितारे भी पहुंचे हैं जो कि इस पल का गवाह बन रहे हैं, जिसमें sachin tendulkar से लेकर anil kumble और साथ ही ravindra jadeja, इसके अलावा साइना नेहवाल से लेकर मिताली राज और भी कई जो क्रिकेटर्स हैं और साथ ही स्पोर्ट्स से जुड़े जो एथलीट हैं वो वहां पर पहुंचे हैं और ये तस्वीरें अपने आप में बेहद खास हैं। तमाम क्रिकेटर्स ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर तस्वीरें साझा की हैं, वहां पर सेल्फी लेते ravindra jadeja नजर आ रहे हैं। तो इस पल को हर कोई ना सिर्फ अपनी आंखों में, अपने कैमरे में कैद करना चाहता है, क्योंकि जाहिर तौर पर यह पल अलग है, ये पल ऐतिहासिक है, इसका इंतजार लंबे वक्त से रहा है और जब निमंत्रण इन लोगों को मिला है तो जाहिर तौर पर ये भी अयोध्या पहुंचे हैं और इस तरीके से इस जश्न में कह सकते हैं कि आस्था के सैलाब में शामिल हुए हैं। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले को लेकर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। धन्यवाद।